ये है दुनिया की दूसरी सबसे उची प्रतिमा इसका नाम है Statue of Equality इस मूर्ति का इतिहास 1000 साल पुराना है सबसे इंटरस्टिंग बात ये है कि ये जिनकी मूर्ति है उनका पार्थिव देह आज 1000 साल बाद भी हमने सनरक्षित कर एक मंदर में रखा हुआ है तो चलिए आज तक एक्स्प्लेनर की इस वीडियो में बात इसी Statue of Equality की अखरकार ये मूर्ति किसकी है और इसे क्यों बनाया क्या है इससे जुड़ा 1000 साल पुराना इतिहास क्या है साथे साथ बताएंगे कि इनका पार्थिव देह 1000 साल बाद भी किस मंदर में सनरक्षित कर रखा गया है इस कहानी के शुरबात होती है 10 मई साल 1017 से तमिलाडू के श्री पिरंबदूर इलाके में एक बच्चे का जन्म हुआ जिसने कांची जाकर यातो प्रकाश गुरू से वेदो की सिक्षा ली और बड़े होकर रामानुजाचारे कहलाए आगे चलकर रामानुजाचारे ने पुरे भारत में वेदांत और वैशनो धर्म का प्रचार प्रसार किया पहली बार भारत में समानता की बात करने वाले इन रामानुजाचारे के जन्म के एक हजारवे साल के मौके पर हैदराबाद में एक हजार करोड की लाहगत से एक भव्य मंदर और आठ धात्वों को मिलाकर रामानुजाचारे की 216 फीट उची मूर्ती बनाई गई है जो कि दुनिया की बैठी हुई दूसरी सबसे उची प्रतिमा है यही नहीं इस भव्य मंदर के अंदर 120 किलो वजनी सोने की एक मूर्ती भी स्थापित की गई है 45 एकड के एक शेत्र में बने इस मंदर में पांच फरवरी को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी इस 216 फीट उची प्रतिमा का उधगाटन करेंगे वहीं तेरा फरवरी को मंदर के अंदर रखी 120 किलो वजनी सोने की प्रतिमा का उधगाटन करने राष्ट पती रामनात कोवन खुट शामिल होंगे इस सोने के मूर्ती को 120 किलो का रखने के पीछे भी एक कारण है इस मंदर की पुरी परिकल्पना करने वाले त्रीडंडी स्ट्वी चिन्ना जियार स्वामी बताते हैं कि साल 2017 में जन्मी रामा नुजाचारी 120 साल तक धरति पर रहे इसके इनकी सोने के मूर्ती को भी 120 किलो का रखा गया है इस पुरे मंदर की परिकल्पना भले ही पुजित चिन्ना जियार स्वामी ने की है लेकिन इसके आर्किटेक्ट हैं आनंद साइं जो कई बड़ी साउथ इंडियन फिल्मों के आर्ट डारेक्टर के तौर पर काम कर चुके है जाते जाते आपको बताते चले कि रामानुजाचारे का पाथिवधे आज तमिलाडु के तिरुचिरापली के फ्ट्वी रंगम में मौझूद मंदर में रखा हुआ है बताया जाता है कि ये भारत का इकलौता मंदर है जहां ब्रट शरीर को रख कर कई सालों से पूजा की जा रही है ऐसे इंटरस्टिंग और नौलिज बढ़ाने वाली एक्स्प्लेइनर वीडियोज देखने के जोड़े रहें आज तक के साथ